आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 5th semester के हिंदी के द्वितीय प्रश्न पत्र यानी कि सेकेंड पेपर के most important question and answer के बारे में। फाइनली जैसा कि आप सभी को मैं बता दूं कि 5th semester में हिंदी का पेपर जैसा आएगा मैंने वैसे ही तैयार कर लिया है। तो आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको जो पेपर देखने को मिलेगा कुछ इसी प्रकार का होगा। उसमें अति लघुत्तरीय क्वेश्चन होंगे तो मैंने अति लघुत्तरीय क्वेश्चन डाल दिए, लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे तो लघुत्तरीय मैंने डाल दिए, दीर्घ उत्तरीय आएंगे तो उस-, वो मैंने डाल दिए। यानी कुल मिला के मैंने पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर तैयार किया ताकि आपको जानकारी मिले कि पेपर किस प्रकार का होगा और उस पर क्वेश्चन किस तरह के आएंगे। चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। पहले जानेंगे अति लघु उत्तरीय, फिर लघु उत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय। ठीक है, तो पहला प्रश्न है अति लघु उत्तरीय का भैया कि आदिकाल को विद्वानों ने किन किन नामों से पुकारा है। तो इस प्रश्न का कहने का मतलब है कि एक आदिकाल है जिसको आप सभी जानते हैं, तो इस आदिकाल जो नाम है, ठीक है, इसको बहुत सारे विद्वानों ने अलग-अलग नाम से पुकारा है। ठीक है, तो उन, अ, नामों के नाम बताइए और उनका नाम लेने वाले या फिर पुकारने वाले कवि का नाम बताइए। ठीक है, तो भैया जो आदिकाल है, ठीक है, इसको जो नाम दिया है उसने किसने दिया है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किया है। ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। क्लियर, ओके, इसको मैंने डिटेल वाली वीडियो में आपको लोगों को बताया भी है। ठीक है, उसके बाद आदिकाल को वीर गाथा काल कहा गया है। ठीक है, क्या कहा गया है? वीर गाथा काल कहा गया है। ठीक है, अब वीर गाथा काल किसने कहा है? उनका नाम है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। ठीक है, इन्होंने वीर गाथा काल कहा है। किस चीज़ को? आदिकाल को। ठीक है, उसके बाद, अ, जो आदिकाल है इसको चरण काल कहा गया है। क्या कहा गया है? चरण काल कहा गया है। अब चरण काल जिन्होंने कहा है उनका नाम है राम कुमार वर्मा। ठीक है, क्या नाम है? राम कुमार वर्मा, जो कि प्रसिद्ध कवि और लेखक है हिंदी के। ठीक है, और बहुत सारे अन्य भी इसके नाम हैं और इसके अन्य नाम करने वाले कवि भी हैं जो कि मैंने डिटेल वाले वीडियो में बताया, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा, इसको आप लोग तैयार कर लीजिएगा अपने हिसाब से, तुरंत नोट कर लीजिए प्रश्न अपने नोटबुक में, अपनी कॉपी में आएगा। अगला प्रश्न है कि भाई हिंदी का पहला कवि कौन है? तो बहुत सारे विद्वान, बहुत सारे जो हमारे, अ, हिंदी साहित्य के लेखक हैं वो अलग-अलग मानते हैं। ठीक है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें, हिंदी का जो पहला कवि है, ठीक है, हिंदी के प्रथम कवि हैं, उनका नाम है सर हपा। ठीक, याद रखेंगे, उनका नाम है सर हपा। ठीक है, आपको क्या लगता है, आप लोग सर्च करके, आप लोग जानकारी करके बताइए कमेंट में कि सर हपा ही हैं या फिर कोई और है। मेरे अनुसार सर हपा हैं। ठीक, अगला भैया प्रश्न प्रस्तुत है कि काव्य काल की कुछ विशेषताएं बताइए। तो एक काव्य काल है हिंदी साहित्य में, उसकी कुछ विशेषताएं, कुछ, अ, ठीक है, आप लोगों को कुछ जो मतलब कि जो उसमें खास चीज़ होती है, विशेषताएं जिसको बोला जाता है, ठीक है, वो चीज़ आपको बताना है। ठीक है, तो चलिए तो नंबर एक पे आप लोग लिख दीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा, नंबर एक पे लिख दीजिएगा कि इस जो काल था मतलब काव्य काल था, इसमें जो है ना वो धार्मिक रचनाएं लिखी गई हैं, ठीक है। ये पहली विशेषता हो गई, यानी कि इस काल में प्रमुख रूप से धार्मिक काव्य लिखा गया, यानी कि धार्मिक रचनाएं रची गई हैं, ठीक है। ठीक है, पहला ये हो गया। उसके बाद दूसरे नंबर पे आप लोग लिख सकते हैं, सिंपल बता रहा हूँ बिल्कुल, इसमें क्या है ना, गुरु की महिमा का गान और सभी काव्य धाराओं में किया गया है। मतलब कि इसमें ए, मतलब कि इस काल में जो रचनाएं रची गई हैं, जो कविताएं रची गई हैं, उसमें जो गुरु है उसकी महिमा का बहुत ज़्यादा ध्यान में रखते हुए उसका वर्णन किया गया है, ठीक है। यानी कि गुरु का महिमा का वर्णन किया गया कि भाई गुरु सबसे उच्च और सर्वोच्च होता है अगर आप किसी भी क्षेत्र में जा रहे हैं, तो ये हो गया। नंबर तीन पे आप लोग लिख सकते हैं कि इस काल में प्रबंध गीत और मुक्तक सभी प्रकार के काव्यों की रचना हुई है। कुछ प्रबंध गीत हैं और कुछ मुक्तक रचनाएं हैं, ठीक है, वो इस यानी कि काव्य काल में लिखी गई हैं और रची गई हैं। नंबर चार पे आप लोग लिख सकते हैं कि इस काल में कि जो रचनाएं थी और जो काव्य थे उसमें हर क्षेत्र में समन्वय की भावना मिलती है। तो ये हो गए चार प्रमुख विशेषताएं, इतना लिख देंगे पूरे नंबर पक्के, ठीक है। प्रश्न आएगा, उम्मीद है ये सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में फंसे। बाकी महत्वपूर्ण प्रश्न हमने बताने का प्रयास किया, नोट कर लीजिए। और बाकी मार्केट में सीरीज भी आ गई, आप लोग अवेलेबल हैं, परचेज कर सकते हैं, कुछ यूनिवर्सिटियों में की आ चुकी हैं। अगला कि गुरु गोविंद सिंह का जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिख देंगे कि गुरु गोविंद जी का जो जन्म है वो 22, ठीक है, दिसंबर को और सोलह सौ छाछठ ईस्वी को पटना बिहार में हुआ था। अब लोग जानते हैं बिहार कहाँ है, ठीक है, भारत में है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इनके जन्म तिथि के बारे में और स्थान के बारे में। क्लियर। चलिए नेक्स्ट भैया प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतेंदु युग की कविता की विशेषताएं बताइए, यानी कि जो भारतेंदु युग था इसमें जो रचनाएं रची जाती थी, कविताएं होती थी, उसकी क्या विशेषताएं भैया, वो आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में भी। तो सबसे पहले नंबर एक पे आप विशेषता लिख दीजिएगा कि इसमें राष्ट्रीयता की भावना थी। राष्ट्रीयता की भावना थी किसमें, भारतेंदु की जो कविताएं थी, रचनाएं थी, इसमें भारतेंदु राष्ट्रीयता की भावना थी। भारतेंदु की कवियों ने देश की प्रेम की रचनाओं के माध्यम से जनमानस में राष्ट्रीय भावना का बीजारोपण किया है। कहने का मतलब ये है, जो भारतेंदु युग के कवि थे बहुत सारे, ठीक है, इन्होंने जो अपनी रचनाएं रची हैं उसमें देश के प्रेम, देशभक्ति, ठीक है, देश के उन्नति के लिए लोगों के अंदर देश के प्रति जागरूकता, देश के लिए कुछ अच्छा कर जाने के रचनाओं में ऐसा कुछ प्रस्तुत किया है, ठीक है, जिसके माध्यम से लोग आगे देश के प्रति खड़े हो सकें, देश के लिए अपना योगदान दे सकें, ठीक है, यानी कि अपने कुल मिला के देश को उच्च साबित, सर्वोच्च साबित करने का प्रयास किया है, ठीक है। और उसके बाद दूसरी इनकी जो विशेषता है भैया, वो लिख सकते हैं कि सामाजिक चेतना का विकास। सामाजिक चेतना का मतलब यही हुआ कि जो मार्ग, जो समाज है उसमें विकास को लेकर कि भैया आज अपने क्षेत्र में, अपने समाज में लाइट लाइट की सुविधा नहीं है। हो सकता है दो चार छः साल बाद, आठ साल बाद लाइट भी आ गई, फिर भैया हमारे गांव में या फिर हमारे शहर में, हमारे क्षेत्र में, समाज में पानी की व्यवस्था नहीं, तो भैया कुछ दिन के बाद पानी, तो वो दिन प्रतिदिन विकास हो रहा है, उसके बारे में इन्होंने उसमें वर्णन किया है, ठीक है। तो वो दिन प्रतिदिन बढ़ता जाएगा तो इसी को बोलते हैं विकास, ठीक है। सिंपल सी बात आप लोग जानते ही हैं। और जो अगली विशेषता है वो आप लोग लिख दीजिएगा, इसमें हास्य व्यंग्य है, ठीक है। और नंबर चार पे आप लोग लिख सकते हैं कि इसमें अंग्रेजी शिक्षा का विरोध, यानी कि अंग्रेजी शिक्षा का विरोध मतलब ये हुआ कि भैया जो हमारी मातृभाषा है जिसको हम जानते हैं और जिसका प्रसार प्रसार करना चाहिए वो हमारी हिंदी भाषा है। तो हिंदी भाषा का प्रचार करिए, प्रसार करिए, लोगों को बताइए, इसके बारे में इन्होंने रचनाओं के माध्यम से प्रस्तुत किया है, ठीक है। और अंग्रेजी हमारी मातृभाषा है नहीं, तो इसको आप लोग बाइकट करें, ठीक है, यानी कि विरोध करें। तो इस प्रकार रहे इसके चार प्रमुख विशेषताएं। I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब भैया अगली जो विशेषता है वो कहाँ से है, तो छः नंबर प्रश्न कह रहा भैया द्विवेदी युग के काव्य की विशेषताएं बताइए। भैया अभी हमने जाना भारतेंदु युग की, अब हम जानेंगे भाई द्विवेदी युग की जो रचनाएं हैं, जो काव्य हैं, जो कविताएं हैं, उनकी विशेषताओं के बारे में। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बता रहे हैं, आपकी परीक्षा में फंसेंगे। तो सबसे पहले नंबर एक विशेषता लिख देंगे कि इसमें क्या है ना, अंधविश्वासों रूढ़ियों का विरोध, यानी कि जो अंधविश्वास चल रहा है उसका विरोध करना, ठीक है। आपने कुछ देखा, अगर आप उस पर विश्वास करते हैं तो विश्वास, अंधविश्वास दूसरे के बताने में मत आइए, या फिर दूसरा कह रहा कि कुएं से सोना निकल रहा तो आप उस पर विश्वास विश्वास करेंगे नहीं, तो अंधविश्वास नहीं होना चाहिए। तो वही इसमें बताया गया है कि जो अंधविश्वास रूढ़ियों का विरोध करना, इस युग में कवियों ने उस समाज में व्याप्त अंधविश्वासों व रूढ़ियों पर तीखे प्रहार करते हुए मानव को जागृत करने का प्रयास किया। यानी कि जो लोग अंधविश्वास कर लेते हैं कि भाई उस शहर में तो बहुत अच्छी फैसिलिटी और वहाँ की जो अगर आप नौकरी करने जाएंगे तो आपको वहाँ पर बीस हज़ार की सैलरी मिलेगी, लेकिन वहाँ पर आप जाएंगे, आप देखेंगे तो पता चलेगा आपको पाँच ही हज़ार भी नहीं मिलना मुश्किल हो गया। तो आप लोग अंधविश्वास से दूर रहें और जो मानव है उसको एक तरीके से जागरूक, जागृत करने का प्रयास किया गया है रचनाओं के माध्यम से द्विवेदी युग में, ठीक है, क्लियर। उसके बाद दूसरी नेक्स्ट विशेषता आप लोग लिखेंगे, ध्यान से सुन लीजिए, इसमें लिखेंगे वर्णन प्रधान कविताएं। वर्णन प्रधान कविताएं का मतलब हुआ कि इस युग में यानी कि द्विवेदी युग में, ठीक है, नंबर दो विशेषता ये है, ध्यान से सुन लीजिएगा, नंबर दो विशेषता ये है कि इसमें क्या होता था ना कि जो प्रमुख विशेषता है वो इस युग के कवियों ने वर्णन प्रधान कविताएं लिखी हैं, मतलब कि जो मुख्य मेन प्रधान मतलब यह मुख्य, ठीक है, वो मुख्य जो कविताएं हैं उनका वर्णन किया है, ठीक है, किस युग में? द्विवेदी युग में। और तीसरी जो विशेषता हो गई वो आप लोग लिख सकते हैं प्रकृति चित्रण, यानी कि इस युग में कवियों ने प्रकृति के मनोहरम चित्र खींचे हैं। मनोरम चित्र का मतलब ये हो गया कि इसमें जो प्रकृति था, यानी कि जो नेचर जिसको आप लोग बोलते हैं, पहाड़, पर्वत, झील, नदियाँ, यानी कि प्रकृति द्वारा जो बनाया गया है उसका जो फोटो है, ठीक है, उसके बारे में एक्सप्लेन करके अच्छे से उसका वर्णन किया गया कि हाँ भाई प्रकृति में ये चीज़ आपको आ, मतलब कि इसमें बताया गया है। तो ये मुख्य विशेषता हो गई द्विवेदी युग की, ठीक है, द्विवेदी युग की रचनाओं की, ठीक है, उन रचनाओं के माध्यम से बताया गया है, ठीक है। और नंबर आप लोग चार पे लिख सकते हैं कि देश प्रेम की भावना। देश प्रेम की भावना के बारे में आप अच्छे जानते हैं कि इस समय भारत पर, ठीक है, स्वतंत्रता की बेड़ियों में बंधा हुआ था पहले, ठीक है, अतः इस युग में देश प्रेम युक्त कविताओं की रचना की गई, यानी कि देश प्रेम को शामिल करते हुए कि लोग देश से प्रेम करें, देश को जाने, देश को समझे, देश को हर चीज़ समझे कि हमारा देश, हमारा सब चीज़ देश है, ठीक है, तो उसके बारे में रचनाएं रची हैं, ठीक है, और खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है इस युग में, तो ये प्रमुख विशेषताएं हो गई, ठीक है, क्लियर। अब आइए अगला प्रश्न है कि हरि औध जी किस युग के कवि हैं? तो सिंपल सा इसका उत्तर लिख देंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो हरि औध जी है ना, इन्होंने गद्य और पद्य दोनों क्षेत्रों में हिंदी में अपनी सेवा दी है, मतलब कि दोनों में रचनाएं लिखी गद्य और पद्य में। लेकिन ये जो हरि औध जी हैं ये द्विवेदी युग के कवि हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे किस युग के कवि हैं, द्विवेदी युग के। महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, याद रखेंगे द्विवेदी युग के ये कवि हैं, ठीक है, क्लियर, ओके। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर युग पूछा तो हमने बता दिया भैया। अगला है कि हरि और जो प्रमुख कवि हैं इनकी, इनके द्वारा रचित दो महाकाव्यों के नाम लिख देना। तो सिंपल से लिख देंगे, नंबर एक पे लिख देंगे इनकी जो प्रमुख जो महाकाव्य उसका नाम है प्रिय प्रवास। क्या नाम है? प्रिय प्रवास, ठीक है, क्लियर। और नंबर दो पे आप लोग लिख दीजिएगा वैदेही, क्या? वैदेही वनवास, ठीक है, ये हैं इनकी प्रमुख महाकाव्य। इस बात को ध्यान रखेंगे, प्रश्न फंसेगा परीक्षा में तो आप लोग ध्यान से याद कर लीजिएगा, ठीक है। और ये अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि छायावाद के चार स्तंभ का क्या अर्थ है, या फिर चार स्तंभ के नाम बताइए, ठीक है, कौन कौन है। तो हम छायावाद के चार स्तंभ बताएंगे। स्तंभ शब्द आते ही आप लोग समझेंगे कि स्तंभ क्या है, कोई खंभा है क्या? नहीं, सिंपल सा छायावाद के जो चार प्रमुख स्तंभ हैं वो कवि हैं, ठीक है। ये छायावाद के स्तंभ माने जाते हैं, एक तरीके से खंभे के रूप में माने जाते हैं, क्या इनको स्ट्रोंग बनाया छायावाद को, तो वो स्तंभ हैं, वो स्तंभों के नाम है। नंबर एक पे हैं महादेवी वर्मा जी। कौन है? महादेवी वर्मा जी, ठीक है, याद रखेंगे महादेवी वर्मा जी, क्लियर। नंबर दो पे है, ध्यान रखेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, ठीक है, कौन सा है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, ठीक है। चलिए ये दो हो गए, दो नंबर पे हो गए। और नंबर तीन पे जो है वो है जयशंकर प्रसाद जी। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी, क्लियर। नंबर चार पे हैं, याद रखेंगे सुमित्रा नंदन पंत जी हैं। कौन है? सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, ठीक है। ये हैं छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ, याद रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला भैया प्रश्न है कि छायावाद के, ठीक है, प्रहत्रयी कवियों के नाम लिखे। ये क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट में बताना है कि छायावाद के प्रहत्रयी कवि कौन है, उनका नाम आप लोग बताइए, दो तीन कवियों का नाम बताइए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। आप लोग चलिए, आप लोगों के लिए क्वेश्चन नहीं मालूम होगा तो सर आप लोग पूछेगा कि सर नहीं मालूम मुझे बताइए आप लोग, ठीक है। चलिए आप लोगों के लिए है। अगला प्रश्न है कि भैया लघुत्तरे, लघुत्तरे में आपको कौन कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण है वो मैंने तैयार कर लिए हैं, उन प्रश्नों का उत्तर आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न है, और इन प्रश्नों का जो उत्तर है आप लोगों को कम से कम 200 शब्दों में लिखना होगा, तभी आप लोगों के लिए 5 से 8 नंबर दिए जाते हैं। कई यूनिवर्सिटियों में लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने में 5 मिलते हैं नंबर, कई कई यूनिवर्सिटियों में 8 नंबर भी मिलते हैं, ठीक है, क्लियर। तो पहला प्रश्न है, थोड़ा बेसिक में बताएंगे, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी जो हैं इनकी जो कृतियां हैं उनकी विवेचना करनी है, यानी कि जो इनकी रचनाएं हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की, उनके बारे में थोड़ा आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है कि भाई इनकी कौन सी कृति है और उन्होंने अपनी रचना में क्या बताया, किसके बारे में वर्णन किया है, ठीक है। दो चार रचनाओं के बारे में आपको वर्णन करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको लिख देना है इनकी जो प्रमुख कृतियाँ वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। प्रेम सरोवर है, नंबर 2 पे आप लोग लिख दीजिएगा भारत वीणा है, नंबर 3 पे आप लोग लिख दीजिएगा सतसई श्रृंगार है, नंबर 4 पे आप लोग लिख सकते हैं प्रेम तरंग है, ठीक है। इस प्रकार आप लोग इनके 4-5 कृतियों के नाम लिख के उनके बारे में एक्सप्लेन करके लिख दीजिएगा। ये सभी का उत्तर आपको गूगल पे सर्च करके पढ़ लीजिएगा, आप लोगों को डिटेल में मिल जाएगा। सबसे पहले आपको, अ, मतलब कि कृतियाँ, अ, ध्यान में लिख लेना है, ठीक है, नोट कर लेना। कृतियों के बाद जैसे कि इनकी कृति प्रमुख है उसका नाम है प्रेम सरोवर। क्या नाम है? प्रेम सरोवर। आप लोग डालिएगा गूगल पे प्रेम सरोवर के बारे में बताइए, तो प्रेम सरोवर के बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा। उसके बाद दूसरी रचना डालिएगा इनकी गूगल पे, या फिर आप बुक में ढूंढ लीजिएगा भारत वीणा, ठीक है, भारत वीणा के बारे में आप लोग डिटेल में ढूंढ लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोगों को भारत वीणा के बारे में पढ़ लेंगे। तो इस तरह आपको तैयार कर लेना, ठीक है। महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में आने की पूरी उम्मीद है। अगला भी प्रश्न महत्वपूर्ण है कि भारतेंदु जी की राष्ट्रीय चेतना को स्पष्ट कीजिए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न इसलिए क्योंकि ये आपके सब्जेक्ट से ही संबंधित है, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट से संबंधित है, तो इन दोनों में से प्रश्न एक फंस जाएगा परीक्षा में, 100% श्योर है, क्लियर। अगला भैया प्रसाद, प्रसाद का मतलब आप लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद जी की राष्ट्रीय भावना, यानी कि राष्ट्र के लिए उनकी मन की भावना किस प्रकार की थी और राष्ट्र के हित की भावना में उन्होंने कौन सी रचनाएं रची हैं जिनके माध्यम से राष्ट्र से लोग प्रेम करें, देशभक्ति दिखाएं, वो सब चीज़ों के बारे में आपको लिखना है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, तो हाई लेवल का तैयार कर लीजिएगा। अगला भैया प्रश्न है कि मैथिली शरण गुप्त पर टिप्पणी लिखिए। तो मैथिली शरण गुप्त के बारे में आपको जीवन परिचय तैयार कर लेना, उनकी कुछ प्रमुख रचनाएं बस आप लोगों को पक्का, ठीक है, तो इसको भी ध्यान ले लीजिएगा। अगला प्रश्न है भैया कि अटल बिहारी वाजपेयी जी जो हैं, जिसके बारे में आप लोग जानते होंगे, अच्छे पे जानकारी है, कोई बताने की आवश्यकता नहीं, इनका जीवन परिचय पढ़ लीजिएगा। ये भी प्रश्न आने की उम्मीद है, गारंटी नहीं ले रहे हैं इस क्वेश्चन की, लेकिन 80% आने की उम्मीद है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है।
यहाँ पर समाप्त होते हैं लघु उत्तरीय टाइप के क्वेश्चन, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जो जो मैंने क्वेश्चन बताए आप लोग नोटबुक में, ताकि आपको तैयारी करने में आसानी हो। अगला भैया प्रश्न है कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय में यानी कि आपको यहाँ पर 10 नंबर का प्रति प्रश्न होता है, ठीक है। दो ही प्रश्न के उत्तर देने होते हैं लघु दीर्घ उत्तरीय में, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि आधुनिक व राष्ट्रीय हिंदी काव्य का आरंभ भारतेंदु हरिश्चंद्र की प्रेरणा से हुआ, स्पष्ट कीजिए। यानी कि जो आधुनिक व राष्ट्रीय हिंदी काव्य है, इसकी जो शुरुआत है, स्टार्टिंग है, वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी जो कवि हैं इनकी प्रेरणा से हुआ, यानी कि इंस्पायर हुए, इन्होंने राष्ट्र प्रेम जो है उसके प्रति इन्होंने ध्यान दिया और राष्ट्र प्रेम जाना समझा तो इनका लगाव आया, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है कि जो हिंदी राष्ट्र है या राष्ट्रीय हिंदी काव्य है, इन्हीं से शुरुआत हो रहा है, तो उसको स्पष्ट कीजिए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला भैया प्रश्न है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य के आदिकाल को वीर गाथा काल का नाम दिया है, स्पष्ट कीजिए। तो अभी ये क्वेश्चन ऊपर मैंने बताया था, ऊपर से संबंधित ही है। वहाँ पर भैया आदिकाल के प्रमुख नामकर्ताओं के नाम और नाम लिखना था। यहाँ पर बताया जा रहा है कि भाई रामचंद्र शुक्ल जी जो हैं इन्होंने आदिकाल को वीर गाथा नाम तो दिया है, लेकिन किस वजह से दिया है, कैसे दिया है, उसके बारे में आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा। भैया क्यों दिया है, मैंने आपको नाम दे दिया, मान लीजिए आपको मैंने कहा आप जाइए दिल्ली से जाइए, आप लोग कहाँ जाइए, बॉम्बे जाइए, क्यों जाइए दिल्ली से बॉम्बे जाइए, उसका रीज़न क्या हो, कोई रीज़न होगा ना, इसीलिए उसी तरह यहाँ पर क्वेश्चन कि भाई वीर गाथा काल कहा है, तो कैसे कहा है, किस लिए, कोई वजह होगी ना, तो वही आपको यहाँ पर लिखना है। क्लियर। अगला भैया प्रश्न है कि दिनकर जी, यानी दिनकर का पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर। दिनकर इनकी उपाधि है, इनका पूरा नाम है रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है। दिनकर इनकी उपाधि, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इनकी रचनाओं में राष्ट्रीय चेतना का स्वर प्रमुख रूप से मुखरित है, सप्रमाण विवेचना कीजिए। यानी कि जो रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, इनकी जो रचनाएं हैं, इनकी जो इन्होंने कृतियां रची हैं, रचनाएं रची हैं, इनमें राष्ट्रीय चेतना का जो मतलब कि जो रचनाएं हैं उसमें क्या है ना, राष्ट्र के बारे में, देशभक्ति के बारे में बहुत ही डिटेल में बताया गया है। यानी कि सबसे जो प्रमुखता है वो देशभक्ति की है, ठीक है। कैसे भी देशभक्ति की जाए, कैसे राष्ट्र के बारे में सोचा जाए, कैसे देश को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाए और देश से प्रेम किस प्रकार करना चाहिए, ये सब चीज़ें इन्होंने बहुत ही मार्मिक ढंग से इसमें बताया है, ठीक है। उसका सप्रमाण भी देना आप लोगों की, यानी कि उसका उदाहरण देकर भी आपको समझाना है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको इन प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लेना। मेरे हिसाब से पूरा का पूरा जो मॉडल पेपर था वो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमने अपने स्वयं से इसको तैयार किया है आप सभी के लिए। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप तैयार करते रहिए, हम आप लोगों के लिए सपोर्टिव हैं पूरी तरह। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर अच्छे से तैयार कर लेंगे तो उम्मीद है कि आपके 20 से 30 नंबर तो पक्के ही हो जाएंगे। बाकी हम आपको और भी मॉडल पेपर प्रोवाइड कराएंगे और मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद। अगर इसको प्राप्त करना तो आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। जय हिंद।